Hyundai AX1 ये Hyundai की तरफ से एक Micro SUV होगी जो कि पहले साउध कोरिया में लांच की जाएगी और उसके बाद इंडिया में Hyundai AX1 का इंडिया में में मेंन कॉंपेटिशन मारूती सुजुकी इगनिस और Tata की अपकमिंग Micro SUV Tata HBX से होगा जो कि इस साल ओक्टबर में लांच होने वाली है अगर आपको Tata HBX का रिव्यू देखना है तो उपर आरे लिंक पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हो तो आते अपने टापिक पे तो Hyundai की Micro SUV AX1 साइज में वेन्यू से भी छोटी रहेगी लगबग ITEM जितनीस की लेंथ होगी और सम्वेर ITEM के ही प्राइज में ये कर आएगी और इसका नाम भी AX1 नहीं होने वाला ये बस एक कोड नेम है तो आज की इस वीडियो में Hyundai की Micro SUV AX1 के बारे में बात करेंगे तो वीडियो को लास्ट तक दिखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना Hyundai AX1 शायद Hyundai की K1 प्लाटफर्म पर बेस्ट होगी जिस पर I10 Nios भी बनी है और इसमें आपको I10 जैसा इसेम इंजिन ऑप्शन्स मिलेंगे इसमें आपको एक 1.2 लिटर का पेटरल इंजिन मिलेगा जो प्रेडिस करेगा 83 PS of power सेकेंड इंजिन होगा एक 1.2 लिटर का डिजल इंजिन जो प्रेडिस करेगा 75 PS of power और थर्ड और लास्ट इंजिन होगा एक 1.0 लिटर का टर्बो पेटरल इंजिन बात कर इसके लुक्स की तो ये कार थोड़ी वेन्यू जैसे ही दिखती है बस साइज में थोड़ी छोटी है अभी तक इसके जितने भी spy pictures और वीडियो आए है उनमें तो यही दिखरा है कि इसमें आपको काफी उनीक triangular pattern के grill मिलेगी with LED headlamps and O-ring LED DRLs साथी में इसमें आपको LED strip भी मिलेगी जो की turn indicators का काम करेगी Side में इस कार में आपको 15 inches के diamond cut alloy wheels मिलेंगे साथी में इसमें आपको chrome door handles, integrated roof rails and shark fin antenna, rear defogger and wiper और smart entry मिलेगी बात कर इसके interior की तो Hyundai AX1 में आपको शायद best in segment features मिलेंगे क्योंकि यह Hyundai की car है इसमें आपको शायद dual tone grey और all black interior मिलेगा इसके dashboard में आपको एक 8 inch की touchscreen system मिलेगी with apple carplay, android auto and voice recognition साथी में इसमें आपको 5.3 inch का advanced digital speedometer मिलेगा with multi information display बात कर इसके कुछ और features की तो Hyundai AX1 micro SUV में आपको leather wrap steering wheel, wireless charging, fully automatic temperature control, rear AC welds, pulled glove box, hide adjustable driver seats, killed but not telescopic steering wheel और सायद इसमें आपको sunroof भी मिलेगा सेफ्टी features भी इसकार में काफी सारे होंगे सेफ्टी features में इसमें आपको ABS plus EBD, rear parking camera with parking sensors, emergency stop signal, driver rear view monitor और जैसे Grand I10 में आपको 65% high density steel मिलती है वैसे ही AX1 में भी आपको मिलेगी तो बात कर इसके price और launch date की तो Hyundai AX1 micro SUV जून या जुलाई तक South Korea में launch होगी और next year यानि 2022 की March या April तक इंडिया में launch होगी और इसका price भी I10 जितना ही होगा नियरली 5 to 8.5 lakh रुपीज एक सोरूग तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको Hyundai की all new micro SUV AX1 कैसी लगी और आप इसे उसके competitor जैसे मारूती Suzuki Ignis और Tata SBX की बजाए खरीदना पसंद करेंगे या नहीं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब कर देना